हाँ जी, राम राम, जय माता दी, कैसे हैं आप सब? तो अभी मैं जा रही हूँ घास को, सुबह के साढ़े छः हो रहे हैं और देखो मेरे साथ सिया भी है। सिया, ये बहुत शरारत है, मेरे को भी गिराएगी। सिया चला गयो, आ गयो। परी को ना मैं लाती नहीं वैसे, वो अब अच्छी चलती है, पर यहाँ पे पत्थर बहुत ज़्यादा है ना, रास्ता ये देखो बहुत ज़्यादा ख़राब है। और वो दूध देने गए हैं, मैंने बोला था कि आप घर में रहना। सिया आजा, सिया उन दिया, सिया आ आजा। तो वो बोलते नहीं मैं भी जाऊंगा घास को ही, मैं रोटी बनाने से मतलब रोटी बनाने से बहुत टलते हैं। मैं बोलती हूँ कभी कभी मैं भी खा लिया करूँगी किसी के हाथ का। ये देखो, ये देखो कैसे दौड़ रही है, काफ़ी दिनों बाद लेके जा रही हूँ मैं इसको अब। तो मैं घास को चली, फिर मैं आगे से बात करूँगी आपसे। सिया ये देखो मेरे पीछे पीछे चलती रहेगी। पहुँच गए हम घास के पास। सिया ये ना हल्का है इसका, अब पहले इसके पास भारी था जो गड़ावा था ना, क्या बोलते हैं इसको, पता नहीं क्या बोलते हैं, हमारे जो बांधते हैं ना जिसको गड़ावा बोलते हैं इसको। तो सिया, सिया लो, सिया लो, सिया। तो ये बस अब यहीं चलेगी। तो रास्ता बहुत ख़राब है, ये तो आ जाती है उछलते हुए पता नहीं कैसे कैसे। तो मैं काट लूँ अब घास, वो भी आ जाएंगे, फिर मैंने जाके खाना बनाना उनको। सारा दिन काम होता है। मैं बोलती हूँ कि आप ना घर में ही रहा करो, सब्जी बना दी, चलो फुलके बनाने से तो बहुत टलते हैं कि मैं मेरे से नहीं बनते। तो मैं बोलती हूँ चलो सब्जी बना दिया करो, उतने को मैं आ जाऊँगी घास लेके, फिर मैं बना दूँगी, है ना, पर नहीं बनाएंगे। तो चलो फिर मैं आपसे बाद में बात करती हूँ, काट लेते हैं घास, उनको लेट हो जाती है। तो चलिए आपको थोड़ी सी सिया की मस्ती देखो, इसका जो वो है ना भक्ति, एक बार फिर से दिखाती हूँ मैं आपको। एक भी सेकंड ये किसी के पास नहीं रुकती। तो अभी हनी के पापा भी आ गए थे, मेरे हस्बैंड मतलब। ये देखो इनके ये बुला रहे थे अपनी तरफ और ये इनकी तरफ नहीं जा रही थी। तो मैं इसको ना जानबूझ के ऐसे दौड़ाती रहती हूँ, ये सोचती है कि चली गई और पीछे पीछे जाती रहती है। मैं तो आता रहा तेरे दर पे सदा, तुझको मनाने को, आओगी कब भला मेरे घर भी ओ माँ। ये देखो अब आगे ना यहाँ हर कुछ है सिया, तो पता नहीं क्या है ये। ये मेरी बेटी है सच्ची में, ये माता रानी ने बेटी की कमी पूरी कर दी है मुझे। <laughs> ये देखो ये देखो चली, फिर से चली पीछे। और घास के ऊपर जाएगी, इतना बुरा हाल करती है ना घास का। और देखो आज मैंने ना वो घास पल्ली बोलते हैं जिसको ना, वो बनाई मैंने आज नहीं। तो वो बनाते हुए नहीं मैंने दिखाई क्योंकि उस टाइम मेरे पास कोई नहीं था। ट्राईपोड घर में था, मैंने काउशेड में ही बनाई है। और अभी ना मिस्त्री नहीं आ रहा है, कोई भी नहीं, वो उसको बोल रहे हैं हम तो देखते हैं कब तक, कल को बोला है कोई आएगा। ये मैंने एक बोरी फाड़ी मतलब काटी और फ़ीड की, उसमें चारों तरफ़ रस्सियाँ लगा दी और ये बन गई नई हमारी पल्ली। और ये घास मैंने काट दिया है, फिर हम, अब हम चलेंगे घर को। बस अब इसके पास इसके ऊपर आ जाएगी, अब इसको मैं परे को करूँगी, नहीं तो ये देखो, मेरे पास खड़ी होगी, इतनी शरारतन है ना। <laughs> सिया ये देखो, इसको खाएगी जो मैं काट के रखती हूँ ना, उसको खाती रहती है।
ले ले।
छाले गंदे छाले गंदे बच्चे। तो अब ये भी इसके साथ खेल रहे हैं और एक रेसिपी भी बनाई थी मैंने कड़ी कोफ्ता, मैंने सोचा कि मैं इसमें डालूँगी, पर फिर वीडियो ना बहुत ज़्यादा लंबा हो रहा था, तो क्योंकि मैंने आपसे ना बहुत सारी बातें करनी है अभी बाद में, तो फिर मैंने थोड़ी सी क्लिपें ऐड की, बाकी फिर मैं कड़ी कोफ्ता देखती हूँ, कल लेके आऊँगी इसी चैनल पे, और शाम को दूसरे चैनल पे भी वीडियो आएगी, तो ज़रूर देखिएगा, हिमाचली ऑलराउंडर मेरा चैनल दूसरा, आप लोग जानते हैं, बहुत से बहुत से नहीं जानते हैं। तो अभी देखो इनके पास खड़ी हो गई, तो इसका तेल ख़त्म हो गया ना, तेल इनको डेली देना पड़ता है, नहीं तो छोटे छोटे वो चीर्ण जैसे पड़ जाते हैं छोटे बच्चों को। और परी भी मतलब अब अच्छी हो गई है, काफ़ी अच्छी हो गई है, मैंने कल दिखाया भी था उसको। मैंने आपसे बहुत सारी बातें की है, तो प्लीज़ ध्यान से सुनिएगा और अपनी खुशखबरी ज़ाहिर की है, खुशियाँ ज़ाहिर की है, खुशखबरी आई है। हाँ जी, तो अभी वीडियो का एंड कर रहे हैं, बाकी आपने देख लिया जो जो भी देखा, कड़ी कोफ्ता देखा और भी कुछ देखा, तो आ, पता नहीं आप लास्ट में यहीं तक पहुंच गए कि आपने पीछे भी वीडियो देखा होगा या खुशखबरी सुनने पहले ही आ गए। तो चलो अब खुशखबरी की बात बता देते हैं आपको थोड़ी सी, <clears throat> और क्यों ऐसा क्या हुआ कि आंसू छलक पड़े। तो बहुत बहुत बड़ी खुशखबरी है आप लोगों के लिए, मेरे लिए, आ, क्योंकि आज बता दूं <laughs> बता दूं तो आज जो है, आज नहीं, आज है बुधवार, बुधवार और तारीख कितनी है सानू? नौ नौ तारीख है जो मैं ये वाली क्लिप कर रही हूँ शूट, और जो पिछले कल यानी कि मंगलवार आठ तारीख की जो खुशखबरी है और जो आपने पीछे देखा वो मंगलवार का था, ठीक है। तो खुशखबरी ये है कि बुधवार को दसवीं का रिजल्ट आ गया है और मेरा हनी पास हो गया है बहुत अच्छे नंबरों में और फ़र्स्ट डिवीज़न में पास हुआ है। मतलब ये तो नहीं मैं बोल रही हूँ कि टॉपर है कि बट फ़र्स्ट डिवीज़न में पास हुआ है। सात सौ में से पाँच सौ के करीब उसके नंबर हैं। अच्छे नंबरों में मतलब मेरी उम्मीद से परे है। क्यों? वो भी मैं आपको रीज़न बता देती हूँ, क्योंकि मैं हमेशा बोलती थी ना कि वो थोड़ा सा, और ये ज़रूरी नहीं कि हमारा आ, हमारे बच्चे उतनी उम्मीद लगानी भी नहीं चाहिए कि नहीं वो बहुत होशियार है या अपने बच्चों को करते रहे कि वो बहुत तेज़ है वो बहुत तेज़ है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। आ, हम जितना मर्ज़ी ध्यान दें जितना मर्ज़ी कोशिश करें लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं भगवान ने हमारे दिमाग में बचपन से फिट कर दी हैं कि किसी चीज़ में अगर कोई चीज़ नहीं समझ आती एक मक्खी बड़ी तंग कर रही है मेरे को। कोई चीज़ अगर हमारे को नहीं समझ आती तो उसमें कोई बस नहीं होता ना बच्चों का ना माँ बाप का ना टीचर्स का ठीक है? तो वैसा ही था मेरे हनी के साथ। बहुत अच्छा था बचपन से तो बहुत अच्छा है पढ़ने को लेकिन क्या है कि वो ना आ, कुछ मेंटेलिटी जो होती है बच्चों की ना जेनेटिक प्रॉब्लम होती है। जेनेटिक मीन्स वो माँ बाप के ऊपर कुछ ऐसी आदतें होती है जो बच्चों की माँ बाप के ऊपर जाती है। तो उसकी मतलब उसकी आप ये समझ लो कि नाइन्टी नाइन परसेंट जो आदतें हैं उसकी वो मेरे ऊपर है हनी की। और आप सही बोलते हैं आप कमेंट्स में बहुत बार बोलते हैं कि शक्ल में भी शानू अपने पापा के पे गया और वैसे भी काम पे भी और आदतों में भी हमारा ऐसा ही है दोनों बच्चों का। तो वैसा नहीं है वो अपने मम्मी पापा को दोनों दोनों मतलब बच्चे मेरे दोनों मम्मी को भी पापा को भी प्यार, बराबर प्यार करते हैं। ऐसा नहीं है कि मुझे ज़्यादा करते हैं या पापा को कम करते हैं। तो अभी मैंने बाल धोए हैं जस्ट तो मैं नहा के बैठी हूँ यहाँ पे भी चलो वीडियो का एंड कर देते हैं। तो मेरा मतलब ऐसा था कि मुझे डाउट था कि कहीं मैथ में लटक ना जाए या कुछ ऐसा था। और अभी पिछले कुछ दिनों से मैं उतना ध्यान भी नहीं दे पा रही थी क्योंकि काम बहुत होता है और फिर साथ में यूट्यूब का भी होता है। फिर मैंने इनको बोल दिया था कि, और मैं उतना मैं झूठ नहीं बोलूँगी कि मैं इनको रात दिन पढ़ाने बैठी रहती हूँ, ये खुद ही रिस्पॉन्सिबल है। इनको बोल दिया कि पढ़ना है छोटे वाला भी तो फिर अच्छे हैं, बहुत अच्छे हैं। शानू मेरा, शानू तो मेरा टॉप वो है, टॉप पर है मतलब, लेकिन हन्नी मेरा हर फ़ील्ड में टॉपर है। वो पढ़ाई में भी बहुत अच्छा निकला। और जो दसवीं जो क्लास होती है ना, वो एक बेस होता है किसी भी आ, आ, किसी भी क्या स्कूल मतलब जो एजुकेशन का बेस होता है टेंथ क्लास हमारा। जितना मुझे पता है, मैं उतनी पढ़ी लिखी नहीं हूँ, पर जितना मुझे पता है कि दसवीं क्लास हमें बोलते थे जब हम पढ़ते थे ना तो टीचर्स बोलते थे कि दसवीं क्लास जो है वहाँ से अब तुम्हारी पहली हुई, अभी पहली की, बाकी दसवीं से पीछे तो कुछ भी नहीं था। हम बड़े हैरान होते थे कि टीचर बोल क्या रहे हैं, पहली की हमने तो हम दसवीं तक क्या कर रहे थे, <laughs> दसवीं तक तो हमने क्या किया। तो उनका मतलब यही होता था कि आधार होता था टेंथ क्लास। अभी हनी यहाँ पे नहीं है, वो पानी पिलाने गया है, तो उसने बोला कि मम्मी यहाँ मैं कपड़े भी धो रही थी, मशीन में डाले मैंने, फिर टाइम हो रहा था ग्यारह बज गए, एक बजे तक वीडियो जाएगी, डेढ़ बजे तक, पता नहीं कितने बजे तक। तो आज मेरा बहुत मन कर रहा था आप लोगों से बात करने का, और मैं आपको सुना देती हूँ कि कल की बात है ये। आ, कल दो बजे डिक्लेयर हो गया था रिजल्ट, आठ तारीख मंगलवार को। तो मैं चली गई थी घास को तीन पाँच पाँच बजे के बाद गई थी मैं, काफ़ी देर बाद गाय धो के। तो जब मैं गई थी तो वहाँ पे दिन को ही बोल दिया था शानू ने कि मम्मी ऐसा ऐसा टेंथ का रिजल्ट आ गया, डिक्लेयर हो चुका है। और फिर हमारे को फ़ोन आया, हमारा एक लड़का है ऊपर शिमला में रहता है, बड़े जेठ जी है ना, उनका लड़का है, उसका फ़ोन आया कि चाचू अपने चाचू को, हनी के पापा को, कि चाचू नंबर दो, रोल नंबर दो हनी का। और इसके पापा इतने डरते हैं ना, और उन बोल बोलते मेरे को ना ऐसे थुरनी बज गई, मतलब मेरे को इतनी दया लगी ना उनकी। मैंने कहा ऐसा नहीं सोचते तुम, तभी तो तुम्हारा कई बार बीपी हाई हो जाता है, ऐसा नहीं सोचते, नहीं भी होता तो क्या होता। और बोलते फिर उन्होंने फ़ोन किया उसने हमारे लड़के ने ना कि ऐसा ऐसा चाचू रोल नंबर दो हनी का। हनी ने मेरे को फ़ोन कर दिया कि भैया रोल नंबर मांग रहे हैं। और छोटे जेठ जी का लड़का है रवि, उसने भी, सबने मांगे, मतलब अपने होती है ना अपने फैमिली की होती है कि चलो हमारा बच्चा कैसा रहा होगा। तो मेरे को थोड़ी देर बाद जो है मैसेज आ गया उस लड़के का, अपने चाचू को भी फ़ोन कर दिया कि पास हो गया, और पास हो गया और अच्छे नंबरों में, एक मतलब एक होता है ना कि पास हो गया खाली नहीं, अच्छे ना फर्स्ट डिवीज़न आई है, मतलब फर्स्ट डिवीज़न कितने नंबरों से ऊपर होती है, वो 420 से ऊपर होती है, तो फर्स्ट डिवीज़न में पास हुआ है, बहुत खुशी की बात है। तो इसके लिए मैं सबसे पहले <coughs> सॉरी, इसके लिए मैं सबसे पहले धन्यवाद करना चाहूँगी अपनी माता रानी का कि जो मुझे हर बार मेरी उम्मीदों पे खरा उतारती है। वैसे मैं एक बात बताऊं आपको, मैं अपने बच्चों को कभी प्रेशर नहीं इनके ऊपर ये डालती कि नहीं तुम्हें पढ़ना है, तुम्हें ये करना है, तुम्हें वो बनना है, तुम्हें ये करना है। मैं इनको सिर्फ यही बोलती हूँ, आप लोग भी कोशिश कीजिएगा कि बेटा अगर पढ़ेंगे तुम्हारे लिए, अगर नहीं पढ़ेंगे तो फिर हमारी तरह धक्के खाएंगे, मतलब बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ेगा लाइफ में जीने के लिए। शानू आस्ते करो। <coughs> तो मेरा ये मतलब होता है। तो सबसे पहले मेरी माता रानी का बहुत बहुत धन्यवाद, वो मतलब मेहनत इसने की और फल इसने दे दिया। और दूसरे नंबर पे मैं धन्यवाद करना चाहूँगी अपने बच्चों के टीचर्स का। बहुत अच्छा स्टाफ है हमारे स्कूल में। आपको कभी पूरा मतलब पीछे मैंने दिखाया भी था, फिर से आपको ले चलूँगी अपने स्कूल, कैसा वहाँ का डिसिप्लिन है, कैसा वहाँ का एजुकेशन सिस्टम, मतलब बहुत अच्छे टीचर है, बहुत अच्छा स्टाफ है पूरा का पूरा, और बहुत बहुत स्ट्रगल करते हैं। और मेन बात होती है प्रिंसिपल सर के ऊपर डिपेंड होती है, जो वहाँ के प्रिंसिपल होते हैं बहुत ही ज़्यादा, हाँ रिटायर हो चुके हैं सर अब, और वो वीडियोस देखते हैं, शायद पता नहीं देखते होंगे कि नहीं देखते होंगे, लेकिन मैं धन्यवाद करना चाहूँगी सर का भी, प्रिंसिपल सर का भी, और साथ में सभी टीचर्स का जिन्होंने बहुत मेहनत करी बच्चों के लिए। और कितना परसेंट रिजल्ट रहा? नब्बे नब्बे पचानवे परसेंट रिजल्ट टेंथ का रहा हमारे स्कूल का, तो बहुत खुशी की बात है। और वैसे भी हमारा स्कूल जो यहाँ पे टॉप पर आता है।
पूरा हिमाचल
मेरे को खांसी आ रही है बार बार, तो बहुत बहुत ज़्यादा जो है अच्छा रिजल्ट रहा यहाँ का। और एक बात मैं और बोलना चाहूँगी, हनी ने मेरे को बोला, हनी मेरे को हमेशा बोलता था कि मम्मी अगर मैं नहीं निकला तो कभी भी बच्चों के ऊपर, बच्चे बहुत से गलत हरकतें कर देते हैं, अपनी जान से हाथ धो बैठते हैं, बच्चों को कभी मत डांटिए, अगर वो फेल भी हो जाते हैं कोई टेंशन नहीं है। हनी बोलता था मम्मी अगर मैं नहीं निकला, मैंने कहा तो क्या हुआ, ज़िंदगी से बढ़ के कोई इम्तिहान नहीं है।
और जब मैंने ये सुना तो मेरी आंखों में आंसू आ गए थे। ऑन कैमरा नहीं आएंगे, बहुत कम मेरे आंसू आते हैं ऑन कैमरा, क्योंकि मुझे ये सब आ, सच्ची बात बताऊँ मैं ऑन कैमरा में रोती हूँ पर बहुत कम रोती हूँ, अदरवाइज़ नहीं।
अम्मा मम्मी वीडियो नहीं बना रहा ना। पीता बाद में करूँगा।
मैं मतलब उस दिन भी मेरे को बोल रहे थे कि मम्मी के पास से आए आप और आप रोए नहीं, मैं नहीं रो सकती।
मम्मा वीडियो
सा, मैं साइड में रोई होंगी वो मैंने नहीं दिखाया, औरों को दिखा दूंगी, अपने आप नहीं दिखाऊंगी, क्योंकि मैं कभी कमज़ोर नहीं बनना चाहती, मैं सच्ची बात बताऊँ तो। मेरी आंखों में आंसू आ गए और मेरी आंखों के आगे सिर्फ माता रानी का चेहरा था मेरी आंखों के आगे, क्योंकि मैंने बच्चों को भी ये सिखाया कि तुम जो भी करते हो, आ, कोई भी कुछ भी करता है, सबसे पहले भगवान को आगे रखे, इसके बिना तुम कुछ भी नहीं हो। बड़े बड़े टॉप पर रह जाते हैं और अगर इसका आशीर्वाद है, ये दिमाग को घुमा देती है, तुम्हें कुछ भी कर देती है। पास ये तभी कराएगी जब तुम मेहनत करोगे, ये भी पक्की बात है। ये नहीं है कि तुम कुछ भी नहीं पढ़ो और बैठ जाओ माता रानी के भरोसे, नहीं, उसने भी स्ट्रगल किया होगा तो फिर इसने साथ दिया। तो वो कहते हैं ना, भगवान उनकी सहायता करते हैं जो अपनी सहायता आप करते हैं। तो मेरे बेटे ने मुझे बहुत बड़ी खुशी दी है। और अब सानू तो शानू तो चलो, शानू का तो अभी अगले साल होगा टेंथ का, अभी तक तो कुछ भी नहीं, इनकी नॉर्मल पढ़ाई होती है। बहुत खुशी की बात है। और मतलब मैं क्या बताऊँ आपको, अब देखते हैं कॉमर्स इससे जो मैं करवाऊँगी आगे, देखती हूँ क्या होगा। तो <clears throat> बस यही था आज का वीडियो, ये खुशखबरी सुनानी थी आपको। और नेचुरल सी बात है, माँ के लिए बच्चों की खुशी से बढ़ के और कुछ भी नहीं होता, कुछ भी नहीं होता। और ये ऐसा है कि हनी ऐसा है कि हर काम में परफेक्ट है ये, घर के काम में भी और बाहर के काम में भी। और अब मैं सबको ये बोलती हूँ कि बच्चों को हर काम में परफेक्ट बनाइए, हर काम में परफेक्ट बनाइए उनको। ये नहीं कि आप उनको पढ़ाने बैठ जाओ तो बस तू पढ़ बेटा पढ़ बेटा, कल को तू बड़ा अफसर लग जाएगा। और बाई चांस उम्मीदें मत लगाइए, उम्मीदें हमारे दुखों का कारण बनती है एट लास्ट। जब हम किसी को अपने बच्चे को बोल देंगे तू फर्स्ट आएगा, और जब बेचारा वो फर्स्ट क्या सेकंड थर्ड कुछ भी नहीं आता, कितना दुख होता है। मत लगाइए बेटा, तू पढ़, तेरे ऊपर डिपेंड, आप पढ़ेगा तो अपने लिए करेगा, नहीं पढ़ेगा तो फिर तू भी अपने। हाँ, अच्छी गाइडेंस दो, अच्छे संस्कार दो। सबसे पहले मैंने शुरू में भी कहा था बच्चों को अच्छे संस्कार दो और वो शिक्षा खुद ग्रहण कर लेते हैं। जब अच्छे संस्कार मिलेंगे तो शिक्षा अपने आप आ जाती है।
मम्मी
अच्छे संस्कार यही, बड़ों के पाँव छुओ और बड़ों का इज्जत, बड़ों की इज्जत करो, माँ बाप की रिस्पेक्ट करो, सबकी रिस्पेक्ट करो, परिवार में बाहर सबकी। ये ये होते हैं संस्कार, बाकी वो खुद सीख लेते हैं, पढ़ाई तो वो अपने आप।
पढ़ा लिखा तो।
तो ये देखिए हनी भी आ गया अब। और और भी मैंने आपसे बात करनी थी, कुछ क्या करनी थी मैंने बात में भूल गई भाई। तो ये देखिए हनी के चेहरे की खुशी, बहुत बहुत काम करता है, बहुत ज़्यादा काम करता है। और काम के साथ साथ ना मेरे को बोलता था मम्मी अगर मैं नहीं हुआ, मैं क्या तो क्या हुआ, कोई बात नहीं। और मतलब इनको खुद सीखना है, इनको खुद, मैं इनको हमेशा ये बोलती हूँ कि बेटा अपना जो भविष्य है अब तुम्हारे हाथ में है, तुम बड़े हो चुके हो, हमारा काम है इनको गाइड करना है ना, इनको समझाना कि हमें किसी ने कोई था नहीं बोलने वाला कि हमारे को तो ये रहता था कि अच्छे नंबर आ गए तो बस पास हो, नंबरों का तो किसी होता था पास हो गए तो बहुत हो गया। तो नमस्ते कर ले सबको।
नमस्ते।
<laughs> और ये मेरा मेरा शर्मीलू बेटो है, अब तो आने लग गया है, अब तो आने लग गया काफ़ी। और अभी ये गया था पानी पिलाने, तो मैं कपड़े धो रही थी, तो ये ऐसा काफ़ी हेल्प करता है। और आ, बस अपने बच्चों से इतना भी मत ये करिए, बहुत से हादसे होते हैं रिजल्ट आने के बाद उनके ऊपर ये प्रेशर मत दीजिए कि तू क्यों उन पास नहीं हुआ, उसका बच्चा। हाँ एक बात कभी मत करिएगा, मैं इनके पापा को भी कई बार बोलती हूँ, वो ऐसे मजाक मजाक में बोल देते हैं ना, उसके इतने नंबर आए, वो उतना। मैं कभी भी अपने बच्चों को किसी के बच्चों के साथ कंपेयर नहीं करती। अपने को, अपने बच्चों को सबसे बेटर मानिए। ये नहीं मैं बोल रही हूँ कि घमंड की तरह नहीं भी होंगे ना तब भी, और अगर कुछ बन जाते हैं तब भी इतना मत, ज़्यादा मत घमंड करिए कि नहीं मेरे बच्चे क्या बन गए या वो हो गए बहुत अच्छे हैं ना। ये हमारे नहीं है, भगवान की दी हुई आत्माएं हमारे पास जिनका हम पालन पोषण कर रहे हैं, ये उसी के हैं, वही आगे बढ़ाएगा। और हमें तो सिर्फ गाइड करना है, इनको पाल इनको पालना है अच्छी तरह से। बाकी कभी भी किसी के साथ कि उसका बेटा वो आया, उसका बेटा वो आया, उसकी बेटी वो आई, तुम क्यों नहीं आए, ऐसा कभी भी मत करना अपने बच्चों के साथ। जितना भी है मेरे लिए तो बहुत बड़ी बात है कि आ, मतलब होता है ना, कई लोग सोचेंगे तो क्या हुआ इतने पास ही हुआ तो कितने, मेरे लिए तो बहुत खुशी की बात है, बहुत ज़्यादा खुशी की बात है। मैं सच्ची बात बता रही हूँ, मेरे लिए नहीं, नहीं कि फर्स्ट मतलब टॉपर नहीं आया या वो नहीं आया या स्कूल में टॉपर नहीं आया, नो, ये मेरे लिए बहुत बहुत ज़्यादा खुशी की बात है। मेरे बच्चे ने मेरे को बहुत बड़ी खुशखबरी दी है, ठीक है। तो आप लोग भी जितना भी अच्छे संस्कार दो, ये खुद अपनी मंजिल खुद चुन लेंगे। इनके दिमाग में अच्छे विचार, अच्छी सोच भरो, ना कि ये भरो कि तुम्हारी चाची ऐसी है, तुम्हारी ताई वैसी है, गांव वाला वो ऐसा है, वो ऐसा है, उसको सबक सिखाना, ये कुछ मत भरो इनके माइंड में। तो फिर ये जो है गलत ही सीखेंगे और ये एक दिन ये गलत हमारे ऊपर भी अपनाएंगे कि ये तुम्हारी दी हुई शिक्षा है मम्मा, तुम्हारी दी हुई शिक्षा है पापा, हम तुम्हारे मतलब तुमने ही कहा था कि ऐसा करने, वैसा करना, वैसा करना, ऐसा कुछ नहीं करो। इनको सीधा रास्ता दिखाओ, बाकी साथ भगवान देंगे, बाकी साथ माता रानी देंगी। वो सबका साथ देती है, सबके साथ खड़ी होती है, हर टाइम खड़ी होती है। करें एंड <laughs> इसको भूख लगी है और मैंने भी अब थोड़ा सा काम कर लेना। तो ठीक है, जय माता दी, bye, thank you so much, Ram Ram.
Bye.